सादर नमस्कार, जय जिनेंद्र। जग के तारणहारे, अंधकार को मिटाने, रोशनी से जग को प्रकाशित करने, भव्य जीवों का कल्याण करने वाले, जियो और जीने दो का संदेश देने वाले महावीर जन्म भगवान का आज जन्म कल्याणक है। यह सिर्फ एक दिवस ही नहीं, बल्कि अहिंसा और सत्य की ज्योत फिर जलाने की और भटकते हुए राहगीर को राह दिखाने की और जीवों को एक समान समझने की और मोक्ष की तरफ बढ़ने की प्रेरणा देने का दिवस है। एक दीपक की भांति जगमगाते रहो, फिर चाहे आंधी हो या तूफान हो, तुम ना डिगो अपने पथ से, फिर क्यों न आए उपसर्ग हजार है। परीक्षा उन्हीं की होती है जिनके इरादे मजबूत होते हैं, तभी तो याद उन्हीं को किया जाता है जो सच्चे महावीर होते हैं। भगवान महावीर कहते थे कि अहिंसा पथ जितना मुश्किल होता है उसका फल उतना ही सुखदाई होता है। वो कहते थे कि हम बहुत भाग्यशाली हैं कि हमें मनुष्य भव मिला, जैन धर्म मिला, ऊंचा कुल मिला, देव देवी भी इस भव के लिए तरसते हैं और इस भव का अगर हमने सही से सदुपयोग न किया तो हमारा मानव जीवन निष्फल हो जाएगा। फिर से हमें उन चौरासी लाख जीवियों में भटकना पड़ेगा, पता नहीं क्या क्या बनना पड़ेगा। इसलिए हमें धर्म ध्यान करते रहना चाहिए, जितना भी बन पड़े उतना करते रहना चाहिए, पर धर्म कार्य में बिल्कुल भी प्रमाद नहीं करना चाहिए। सिर्फ शिला पे विराजमान आज वो भगवान है, जियो और जीनो दो का वो संदेश वाहक हैं, जिन शासन की वो शान है, हम सब के प्रिय वो हमारे चौबीसवें तीर्थंकर भगवान महावीर हैं, वो हमारे चौबीसवें तीर्थंकर भगवान महावीर हैं। जय जिनेंद्र।